Good morning students, BSc part second botany में हम बात कर रहे हैं Molecular biology पेपर के बारे में, जो हमारा सिलेबस का फर्स्ट पेपर है। Molecular biology में अब तक की जो पीछे की कक्षाएँ हैं इनमें हमने बात की डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में, ट्रांसक्रिप्शन के बारे में। ट्रांसक्रिप्शन में ही हम थोड़ा आगे कंटिन्यू करते हैं और आज हम बात करेंगे पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशंस के बारे में। ट्रांसक्रिप्शन होने के बाद में आरएनए में क्या-क्या परिवर्तन होते हैं, इनके बारे में थोड़ा सा हम बात करेंगे आज डिटेल से। देखो क्या होता है यूकैरियोट्स में, क्या होता है कि जो डीएनए है इसमें जैसे ये ए जीन है, ये A gene R RNA gene है, मान लो एक है बी जीन, ये बी जीन है, और ये जैसे एम आर एन ए जीन है, ये जीन है सी, ये टी आर एन ए जीन है। ए जीन है, इसका जब ट्रांसक्रिप्शन होता है तो इससे बनता है आर आर एन ए। इससे क्या बनता है? R R N A. B gene का जब ट्रांसक्रिप्शन होता है तो बनता है M R N A. C gene का जब ट्रांसक्रिप्शन होता है तो बनता है टी आर एन ए। ये R R N A, M R N A, T R N A ये बनने से पहले ये शुरू में जो बनते हैं वो होते हैं हिट्रोजिनस, नेसेंट, तो ये प्रीमेच्योर होते हैं। मैच्योर होने के बजाय ये क्या होते हैं? प्रीमेच्योर होते हैं। और प्रीमेच्योर होने के बाद में, प्रीमेच्योर होते हैं शुरू में जब बनते हैं, और फिर इनमें पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशंस होते हैं और उन मॉडिफिकेशन से ये मैच्योर आरआरएनए, मैच्योर आरआरएनए किसके साथ जुड़ता है?
Act as constituent of ribosome, ये राइबोसोम बनाता है। Mature M R premature mRNA में जब पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन होते हैं, प्रीमेच्योर एमआरएनए को कहा जाता है H N mRNA, heterogeneous mRNA, heterogeneous messenger RNA. इसमें जब पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन होते हैं तो ये बनता है mRNA, messenger RNA. Messenger RNA में क्या होते हैं? कोड होते हैं और उन कोड के बेसिस पर प्रोटीन सिंथेसिस होती है। तो मैसेंजर आरएनए का काम क्या होता है? प्रोटीन सिंथेसिस के लिए कोड निर्धारित करता है। टीआरएनए जो प्रीमेच्योर टीआरएनए है, इसमें जब पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन होते हैं तो ये बनता है tRNA, mature tRNA. Mature tRNA क्या होता है? ये सोल्यूबल होता है, साइटोप्लाज्म में सोल्यूबल होता है और इसका काम होता है transfer of amino acids during protein synthesis. जब प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है उस दौरान साइटोप्लाज्म से ढूंढ ढूंढ कर अमीनो एसिड्स को इकट्ठा करता है, उनको ट्रांसफर करवाने का काम करता है टीआरएनए। ठीक है, तो डीएनए में ये जो ट्रांसक्रिप्शन होता है तो उससे बनते हैं प्री मेच्योर आरएनए या हिट्रोजीनस आरएनए, और उनमें पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन होते हैं उनसे बनते हैं मैच्योर आरएनए, जिनके काम मैंने आपको बताए हैं। आरआरएनए है वो राइबोसोम का एक कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, संगठक होता है, राइबोसोम बनाता है। एमआरएनए है उसमें कोड होते हैं, उसमें जो आरएनए सीक्वेंस होती है न्यूक्लियोटाइड्स की, उन सीक्वेंस से अमीनो एसिड्स का निर्धारण होता है कि कौन सा अमीनो एसिड आना चाहिए और वो प्रोटीन सिंथेसिस करवाता है। टीआरएनए हो ये सोल्यूबल होता है, ये ट्रांसफर आरएनए का काम करता है, ये साइटोप्लाज्म से अमीनो एसिड को इकट्ठा करके लाता है और उन्हें एमआरएनए को पढ़ते हुए एक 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 क्रम में जोड़ता जाता है। कुल मिलाकर सीधी सी भाषा में इनका काम इस तरीके से होता है। ये तीनों मिलकर एक मशीन का काम करते हैं। जो मशीन है, बेसिक जो मशीन है, मशीन होती है राइबोसोम। मशीन क्या होती है? राइबोसोम। ये क्या है? प्रोटीन बनाने वाली मशीन है राइबोसोम। किससे बनी हुई होती है? प्रोटीन और आरआरएनए से। किससे बनी हुई होती है ये मशीन? प्रोटीन और आरआरएनए से बनी हुई मशीन होती है राइबोसोम। ये मशीन एमआरएनए को लेती है। इस मशीन को डायरेक्शन, भाई मशीन कैसा काम करेगी, ये चलो मान के चलें कि इस मशीन का काम है प्रिंट आउट निकालना। इस मशीन का काम है प्रिंट आउट निकालना। इस मशीन का काम है मान लो कपड़े सिलना। तो इस कपड़े सिलने के जो डायरेक्शन है कि किस तरीके से कपड़े बनाने हैं, वो डायरेक्शन आते हैं एमआरएनए के फॉर्म में। किस फॉर्म में आते हैं? एमआरएनए के फॉर्म में। एमआरएनए क्या होता है? एक किताब होती है, एक कुछ लाइन होती है और उस लाइन पर कुछ शब्द होते हैं। उन शब्दों को हम कहते हैं कोड। उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? कोड। मशीन क्या करती है? उन कोड को पढ़ती है, उन कोड को रीड करती है, उन्हें पढ़ती है और पढ़कर उसे उनसे अमीनो एसिड डिसाइड करती है, उनसे अमीनो एसिड डिसाइड करती है कि कौन सा अमीनो एसिड यहाँ आना चाहिए, कौन सा अमीनो एसिड इसके आगे आना चाहिए और कौन सा इससे पहले आना चाहिए। टीआरएनए का काम होता है आसपास में जो प्रीकर्सर मटेरियल है उन्हें एक एक करके लाना और मशीन को प्रोवाइड करवाना, उन्हें मशीन को प्रोवाइड करवाना। टीआरएनए मशीन या जो राइबोसोम है वो कहता है कि एयूजी कोड लिखा हुआ आ गया। एयूजी कोड का मतलब होता है मिथियोनिन अमीनो एसिड। तो राइबोसोम एयूजी को पढ़ता है, पढ़कर ये कहता है कि मिथियोनिन अमीनो एसिड चाहिए। ये पढ़ता कहाँ से है एयूजी को? एमआरएनए के ऊपर। किस पर पढ़ता है? एमआरएनए पर पढ़ता है। एयूजी पढ़ा और पढ़कर डिसाइड करता है कि एयूजी का मतलब मिथियोनिन, तो ये टीआरएनए को कहता है कि मुझे मिथियोनिन चाहिए। ठीक है, मिथियोनिन आया, जुड़ा। अब अगला कोड आ गया जैसे यूएए, यूएए जैसे फिनाइल एलेनिन हो गया। ठीक है, U U U phenyl alanine आ गया, इसका मतलब होता है फिनाइल एलेनिन। तो दूसरे को पढ़ लिया यू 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 मतलब फिनाइल एलेनिन, तो ये टीआरएनए को कहता है कि अब मुझे फिनाइल एलेनिन अमीनो एसिड चाहिए। इस तरीके से ये सभी कोडॉन्स को पढ़ते जाता है और उनके सापेक्ष उनके स्पेसिफिक अमीनो एसिड्स को एक एक करके जोड़ता जाता है और उनसे क्या बनती है? पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन, और इसे हम प्रोटीन सिंथेसिस कहते हैं। तो <clears throat> कुल मिलाकर तीनों एमआरएनए, तीनों आरएनए मिलकर प्रोटीन सिंथेसिस का काम करते हैं। आरआरएनए राइबोसोम बनाता है, टीआरएनए अमीनो एसिड्स को लेकर आता है और एमआरएनए वो कोड बनाता है जिनके आधार पर अमीनो एसिड जुड़ते हैं। तो ये बेसिक सी बात है कि तीनों आरएनए क्या काम में आते हैं। हम बात कर रहे हैं पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन क्या क्या होते हैं। अगर एमआरएनए के संदर्भ में हम देखें, क्योंकि डाइवर्सिटी सबसे ज़्यादा एमआरएनए की होती है, आरआरएनए चार ही प्रकार के होते हैं, कुछ ही होते हैं, टीआरएनए के कुछ बीस प्रकार के होते हैं। सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी होती है एमआरएनए की, मैसेंजर आरएनए की। मैसेंजर आरएनए के संदर्भ में अगर हम बात करें तो चार प्रकार के पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन हम पढ़ते हैं। पहला आता है फाइव प्राइम केपिंग। ये जो मैं लिख रहा हूं इसका मतलब है फाइव प्राइम। फाइव प्राइम का मतलब है पांचवा सिरा। कोई भी डीएनए या आरएनए होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है, इनमें दो सिरे होते हैं, एक होता है तीसरा सिरा थ्री प्राइम और एक होता है पांचवा सिरा फाइव प्राइम। डीएनए या आरएनए का जो शुरुआत जहां से हो रही है उस शुरुआती सिरे को हम कहते हैं फाइव प्राइम, और जिस तरफ आगे की तरफ बढ़ता है, जैसे यहां से शुरू हुआ और इधर जा रहा है तो ये हमारा होगा फाइव प्राइम, और जिस तरफ बढ़ रहा है वो होता है थ्री प्राइम। डीएनए या आरएनए में। प्रोटीन में क्या होता है, प्रोटीन में हम इन्हें कहते हैं एन टर्मिनल एन सिरा और सी टर्मिनल सी सिरा। एन टर्मिनल ये और सी टर्मिनल, जहां से शुरू होता है वो एन टर्मिनल होता है और जिस तरफ खत्म होता है वो सी टर्मिनल होता है। तो ये डायरेक्शन का आपको ध्यान रखना है कि न्यूक्लिक एसिड में फाइव प्राइम का मतलब कि जहां से चैन शुरू हो रही है, थ्री प्राइम का मतलब जहां चैन बढ़ रही है, जहां खत्म हो रही है। इसी तरीके से प्रोटीन में एन टर्मिनल मतलब जहां से चैन शुरू हो रही है, सी टर्मिनल मतलब जहां खत्म हो रही है। तो पहला मॉडिफिकेशन, जो चार टाइप के मॉडिफिकेशंस की हम बात करते हैं, एक मॉडिफिकेशन होता है फाइव प्राइम केपिंग, दूसरा मॉडिफिकेशन होता है थ्री प्राइम टेलिंग, चौथा तीसरा मॉडिफिकेशन होता है इंट्रॉन स्प्लाइसिंग, और चौथे प्रकार का मॉडिफिकेशन होता है आरएनए एडिटिंग। जो प्रीमेच्योर आरएनए होते हैं, जिन्हें एचएनआरएनए हम कहते हैं, हेटेरोजीनियस आरएनए हम कहते हैं, जो शुरुआती दौर में बनते हैं, ट्रांसक्रिप्शन होते ही बनते हैं, ये प्रीमेच्योर आरएनए न्यूक्लियस में ही होते हैं और न्यूक्लियस में ही इनमें पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन होते हैं। पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन होने के बाद में ये साइटोप्लाज्म में ट्रांसफर होते हैं। तो ये चार प्रकार के पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन मेनली होते हैं। फाइव प्राइम केपिंग का मतलब है कि जो आपका आरएनए है, चाहे वो एमआरएनए की जैसे हम बात करें, एमआरएनए के जो पांचवा सिरा है उस पर एक केप बन जाए, उस पर एक केप बन जाए, टोपी पहना दें उसको हम, कुल मिला के सामान्य भाषा में क्या कहें, टोपी पहना दे, पांचवें सिरे पर एक टोपी पहना दे, केप बन जाए। ये तो होता है five prime capping. Three prime tailing का मतलब होता है कि इसका जो थ्री प्राइम है थ्री प्राइम में जो है, इस पर हम खूब सारे ए जोड़ दें। ए क्या है यहाँ पर? एडिनिन। खूब सारे एडिनिन जोड़ दें और वो एडिनिन क्या बना देंगे, उन्हें हम क्या कहेंगे? Poly A tail. Poly A tail बन जाए, खूब सारे एडिनिन की एक टेल बन जाए, पुच्छ बन जाए, पूंछ बन जाए, उसे हम बोलते हैं three prime tailing. Intron splicing का मतलब होता है कि जो हमारा सबसे पहले जो प्रीमेच्योर आरएनए बनता है, उस प्रीमेच्योर आरएनए में से कुछ इससे काम के होते हैं और कुछ इससे बिना काम के होते हैं। जो इससे काम के होते हैं उन्हें कहा जाता है एक्सोन। उन्हें क्या कहा जाता है? एक्सोन। और जो इसे बिना काम के होते हैं उन्हें कहा जाता है इंट्रॉन। जो इसे काम के होते हैं उन्हें एक्सोन कहा जाता है और जो इसे बिना काम के होते हैं उन्हें इंट्रॉन कहा जाता है। इंट्रॉन स्प्लाइसिंग में क्या होता है, इन इंट्रॉन्स को काट के अलग निकाल दिया जाता है और एक्सोन एक्सोन आपस में जोड़ दिए जाते हैं। ये होती है इंट्रॉन स्प्लाइसिंग। भाई एक लंबी रस्सी है, उसमें बीच बीच में गांठें सी आ रखी हैं, तो उन गांठों को आपको निकालना है तो काट के निकाल दो उनको और दोबारा से जोड़ दो, ठीक है। तो ये हो गई इंट्रॉन स्प्लाइसिंग। फोर्थ मॉडिफिकेशन होता है आरएनए एडिटिंग। आरएनए एडिटिंग सभी प्रकार के प्रीमेच्योर आरएनए में नहीं होती है, ये कुछ विशेष प्रीमेच्योर आरएनए में होती है। और उनसे आरएनए एडिटिंग में क्या होता है कि ये हमारा आरएनए है, प्रीमेच्योर आरएनए। इस आरएनए में कहीं पर मान लो साइटोसिन अपना न्यूक्लियोटाइड आ रहा है, साइटोसिन न्यूक्लियोटाइड आ रहा है, उस साइटोसिन की जगह क्या डाल देते हैं हम, यूरेसिल डाल देते हैं। साइटोसिन की जगह क्या डाल देते हैं, यूरेसिल। मतलब कोई एक पर्टिकुलर न्यूक्लियोटाइड है उसको एडिट कर दिया, उसको चेंज कर दिया, रिप्लेस कर दिया, ये होती है आरएनए एडिटिंग। ये चार प्रकार के पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन मेनली होते हैं। इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल से पढ़े हम। तो five prime capping, three prime tailing, intron splicing, RNA editing, इन्हें हम एमआरएनए के संदर्भ में थोड़ा सा विशेष पढ़ेंगे अगली कक्षाओं में। Thank you.